नमस्कार दोस्तों, आप सबका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि 16 मई 2020 से गुरु वक्री होने जा रहे हैं और ये 13 सितंबर 2020 तक यानी कि करीब 121 दिन तक वक्री रहेंगे और 121 दिन बाद 13 सितंबर 2020 को गुरु मार्गी हो जाएंगे। अभी गुरु अपनी नीच राशि मकर में गोचर कर रहे हैं, जहां पर मकर राशि के स्वामी शनि पहले से ही वहां पर मौजूद हैं और जिस कारण से गुरु का नीच भंग भी हो रहा है। दोस्तों, गुरु 16 मई से 13 सितंबर तक अपनी वक्री अवस्था में रहेंगे, जिसमें 30 जून तक वो मकर राशि में रहेंगे, जहां पर वो अपनी नीच अवस्था में होंगे। 30 जून के बाद गुरु अपनी नीच अवस्था से बाहर आ जाएंगे, किंतु अपनी वक्री अवस्था में बने रहेंगे। बृहस्पति सबसे ज़्यादा शुभ ग्रह माने जाते हैं। हमारे जीवन के सभी शुभ कार्य हम गुरु से ही देखते हैं। सबसे पहले हम गुरु की प्लेसमेंट ही देखते हैं। जिन लोगों की कुंडली में गुरु शुभ स्थिति में होते हैं या जिन पर गुरु की कृपा होती है, उनकी कुंडली में कई दोषों का प्रभाव अपने आप ही खत्म हो जाता है। अभी गुरु की जो स्थिति चल रही है उसके बहुत ही अजीब परिणाम हमें देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि गुरु शनि के साथ युति में चल रहे हैं। शनि पापी ग्रह हैं और गुरु शुभ ग्रह हैं और गुरु इस समय शनि की राशि में शनि के साथ मौजूद हैं और शनि भी अपनी राशि में होने के कारण बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हैं। शनि के पास दो राशियां हैं, मकर राशि और कुंभ राशि, और गुरु के पास भी दो राशियां हैं, धनु राशि व मीन राशि। यानी हर कुंडली में शनि व गुरु की युति का चार भावों पर असर होता है। और 23 सितंबर 2020 तक तो राहु भी अपनी उच्च राशि मिथुन में ही रहेंगे। ज्योतिष के अनुसार देश में इस समय चल रही महामारी का कारण भी राहु ही है। दोस्तों, बृहस्पति मुख्यतः धन, ज्ञान व संतान के कारक माने गए हैं। आपको गुरु के इस वक्री काल में कोई नया कार्य शुरू नहीं करना चाहिए। 13 सितंबर को गुरु का वक्री काल खत्म हो जाएगा, उसके बाद आप कर सकते हैं। इसके अलावा शनि भी 11 मई से 23 सितंबर तक वक्री रहेंगे। राहु भी 23 सितंबर तक मिथुन राशि से वृष राशि में गोचर कर जाएंगे। इसलिए आप गुरु की अपनी कुंडली के अनुसार स्थिति को देखते हुए ही कोई कार्य करें और देखें कि गुरु आपकी कुंडली में किस किस भाव के स्वामी हैं और आपको उस भाव से संबंधित क्या नुकसान और क्या लाभ होने वाला है। और 30 जून को तो गुरु अपनी स्वयं की राशि धनु में चले जाएंगे और किसी भी ग्रह का अपनी राशि में जाने का उसका शुभ प्रभाव कई गुना बढ़ जाता है, क्योंकि कोई भी ग्रह अपनी राशि में अपनी मनमानी करने के लिए फ्री होता है और अपनी राशि का भाव खराब नहीं करता, इसलिए वह वहाँ पर अच्छे फल ही देता है।
तो आइए जानते हैं गुरु के वक्री होने का क्या प्रभाव पड़ने वाला है। आज हम मीन लगन वाले जातकों के बारे में बात करेंगे। मीन लगन वाले जातकों की कुंडली में गुरु का गोचर अभी ग्यारहवें भाव में चल रहा है और गुरु इस कुंडली में लगन व दशम भाव के स्वामी हैं और गुरु शनि के साथ युति में चल रहे हैं, जहां पर वो तीस जून तक रहेंगे। गुरु दशम भाव के स्वामी ग्यारहवें भाव में स्थित हैं। ग्यारहवां भाव लाभ का भाव है और साथ ही साथ इस भाव से जातक का पेशेंस भी पता चलता है कि जातक में कितना पेशेंस है। दशम भाव का स्वामी जब एकादश भाव में होता है तब जातक को अच्छा लाभ होता है, किंतु जातक असंतुष्ट भी रहता है। उसमें इच्छाएं बहुत बढ़ जाती हैं और वह उसे पूरा करने के लिए और ज़्यादा मेहनत करता है। गुरु इस कुंडली के लग्नेश भी हैं और वो जब एकादश भाव में जाते हैं तब भी जातक ज़्यादा लाभ कमाने के लिए भागता है और मेहनत करता है और अपनी इच्छाएं पूर्ण करने के लिए कर्म करता है। तीस जून को गुरु का गोचर मकर राशि से धनु राशि में हो जाएगा और गुरु आपकी कुंडली में दशम भाव में चले जाएंगे, जिसके स्वामी स्वयं गुरु ही हैं। यह कर्म का भाव है, आपकी मान प्रतिष्ठा का भी भाव है। आप समाज के लिए काफ़ी काम करेंगे, जिससे आपका समाज में नाम भी होगा, आपकी प्रतिष्ठा में भी वृद्धि होगी। यह आपका धन का भाग्य भाव भी है, यानी आपके धन की भी वृद्धि होगी। यह आपकी एजुकेशन या आपकी संतान की एजुकेशन का कंपटीशन का भाव भी है, जो कि यह बताता है कि इस समय में आप किसी भी कंपटीशन में सक्सेस ही हासिल करेंगे। गुरु यहाँ पर लग्नेश भी हैं और लग्नेश जब दशम भाव में आते हैं तो कर्म भाव में आकर कर्मों से जुड़ा रहता है और मान व प्रतिष्ठा हासिल करने के लिए भी हमेशा प्रयत्नशील रहता है तथा समाज से सम्मानित भी होता है, पिता से भी सहयोग प्राप्त होता है तथा उनसे बहुत अच्छे संबंध रहते हैं। कार्य क्षेत्र में आपका रिस्पॉन्स बहुत अच्छा रहता है तथा आप अपने कार्यों को पूरे मन से करते हैं। तेरह सितंबर को गुरु मार्गी हो जाएंगे और मकर राशि की ओर बढ़ना शुरू कर देंगे और बीस नवंबर को गुरु का गोचर मकर राशि में हो जाएगा। तो दोस्तों, ये था मीन लगन वाले जातकों के लिए गुरु के वक्री होने के प्रभाव। आपको यदि मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक अवश्य करें, साथ ही हमारे चैनल vardhmanastrology को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।